सब्सक्राइब टू राकेश टेकवर्ड एंड क्लिक ओन बेल आइकन टू एट नोटिफिकेशन ओल लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू राकेश टेकवर्ड मैं हूँ राकेश तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हुआवे मोबाइल के लीक्स के बारे में कुछ लीक्स यहाँ पर निकल कर सामने आ रही है हुआवे मोबाइल के बारे में जो की P-Series का हो सकता है यह जो leaks आ रही है वो इवान बिलैम्स के Twitter अकाउंट से आ रही है जो की इन चीजों में यह leaks वगएरा में थोड़ा सा एक्टिव रहते हैं उनका कहना है कि उन्हें यह जो information मिली है creative agency की तरफ से मिली है जो Huawei मोबाइल के लिए काम कर रहा है यह जो मोबाइल लोंच होने वाला है इस मोबाइल फोन में जो कुछ leaks निकल कर सामने आया है वो है rear camera जो की 3 lens का rear camera हो सकता है और यहाँ पर 40 megapixel आपको देखने को मिल सकता है और अगर हम बात करें front camera की वो आपको 24 megapixel का देखने को मिल सकता है तो एक हिसाब से काफी ज़्यादा improvement होगा अगर ऐसा कुछ होता है तो यहाँ पर event blends का कहना है कि यह जो काम कर रहा है Huawei यह Leica जो lens बनाने वाली camera lens बनाने वाली company है उसके साथ मिलकर यह काम कर रहा है जो की यह सब quality यहाँ पर देने वाला है इसके अलावा अगर हम बात करें बागी कुछ चीजों की तो यह P10 series का अगला phone हो सकता है लेकिन वो sure नहीं है इंडिया में तो P10 series के कोई phone अविलेबल है नहीं लेकिन future में में भी Huawei प्रोवाइड करा सकता है यह इंडिया में भी तो Pro Night Mode के साथ यह phone यहाँ पर अविलेबल होगा मैं आप कुछ images वगरा देख सकते हो जो leaks की है दिखने में कुछ लग रहा है कुछ आने वाला है नया यहाँ पर और में भी यहाँ पर MWC के दोरान योगी अगर पसंद आई चैसे प्लीज लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और आपक वीडियो तब तक के लिए बाइ-बाइ और टेक कियर थेंक यू